हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम SYNONYMS सॉल्व करने वाले हैं। अगर आपने क्लर्क का एग्ज़ाम देखा होगा तो जितने भी क्वेश्चंस हमने किए हैं आपके SYNONYMS के या वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस के, वो उस एग्ज़ाम में पूछे गए हैं। तो आप समझ सकते हैं कि अगर आप हॉलिस्टिकली चीज़ों को अप्रोच करते हैं तो आपके लिए हमेशा ही बेनिफिशियल रहता है। इस वीडियो का सबसे अच्छा पार्ट ये होगा कि आपको साथ-साथ में हिंट भी दूंगा और आप कैसे उन चीज़ों को कनेक्ट कर सकते हैं ताकि आपको रिमेंबर करने में मुश्किल ना हो। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका इररिवोकेबल। तो यहाँ से आप अगर इसको देखें इररिवोकेबल, वोकेबल का मतलब कुछ बोलना होगा। तो अगर हम यहाँ पर देखें तो मैंने आपका एक फ़ोटो लगाया कि मर्द की ज़बान। तो देखिए जितना भी मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा कोई भी पर्सनली ना ले, बट हाँ आप चीज़ें रिलेट कर सकते हैं। तो मर्द की ज़बान कहते हैं कि वो मतलब जो चेंज ना हो। जनरली हम इस सेंस में लेते हैं कि मर्द की ज़बान जो मैंने कह दिया वो फिक्स्ड है, पक्का है। तो इरिवोकेबल का मतलब भी इस तरीके से होता है जो आपका ना बदल सके। तो देखिए यहाँ पर दो बनेंगे <coughs> आपके, इसका जो करेक्ट आंसर है अनअल्टरेबल और इरिवर्सिबल, मतलब जिसे आप रिवर्स ना कर सके, जो चेंज ना हो सके, उसे ही हम आ, क्या कहते हैं, इरिवोकेबल। तो आपके देखिए यहाँ पर दोनों सही है, अनअल्टरेबल भी और आपका इरिवर्सिबल भी। और क्या क्या हो सकते हैं आपके, इनवेरिएबल, इनवेरिएबल जो मतलब चेंज ना हो। और क्या हो सकता है आपका चेंजलेस, चेंजलेस। और क्या हो सकता है आपका फिक्स्ड, ये तो आप सभी को ही पता है। और देखिए जनरली जिन वर्ड्स के आगे आपका इन आता है वो आपके नेगेटिव वर्ड होते हैं। मैं आपसे कई बार डिस्कस कर चुका हूँ। सबसे अच्छा तरीका यही है, जैसे इनवेरिएबल जो बदल ना सके, इनविंसिबल जिसे जीता ना जा सके, इनडिफरेंट जो खुश ना हो यानी कि उदास हो, मतलब इन आपके नेगेटिव सेंस में हम यूज़ करते हैं। तो आप याद रखें इरिवोकेबल का आप याद सकते हैं मर्द की ज़ुबान यानी कि जो चेंज ना हो, जो फिक्स्ड है, जो इनवेरिएबल है, जो चेंजलेस है, तो आप ये चीज़ें याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका एडॉन। तो अगर हम एडॉन का देखें यहाँ से, तो मैंने यहाँ पर एक मेकअप किट लगाई है, तो आप समझ सकते हैं कि मेकअप किट से क्या होता है, लोग, लोग या गर्ल्स जो भी हैं वो खुद को ब्यूटीफाई करती हैं। तो एडॉन का मतलब क्या होता है, एडॉन का आप समझ सकते हैं, एडॉन का मतलब जो है आपका ब्यूटीफाई। तो आपका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी ब्यूटीफाई। नेक्स्ट है आपका रिपोज। तो अगर आप यहाँ से देखें रिपोज का क्या मतलब हो सकता है, अगर आप इस फिगर में देखें, इस पिक्चर में देखें, तो यहाँ पर जो एक गर्ल है वो आराम से सो रही है, मतलब आपका यहाँ से रिपोज का मतलब क्या बनेगा, विश्राम या नींद। तो यहाँ से क्या आंसर बन सकता है आपका, ऑप्शन सी रेस्ट। तो आप इस तरीके से चीज़ें, एक तरीके से आपका ये पिक्चर परसेप्शन टेस्ट है कि आप किस तरीके से इन्हें फाइंड आउट कर सकते हैं कि क्या आंसर पॉसिबल आंसर हो सकता है।
नेक्स्ट है आपका कोमोशन। तो अब देखिए कोमोशन का <coughs> I am sorry, commotion का मतलब क्या हो सकता है। इसने यहाँ पर अपने कान बंद कर रखे। कान बंद से क्या हो सकता है, आपको इरिटेशन हो रही है, आपको बहुत ज़्यादा नॉइस सुनाई दे रहा है या शोर हो रहा है, तो यानी कि शोरगुल या हुल्लड़। तो जब नॉइस होता है या शोरगुल होता है तो उससे क्या होती है, उससे होती है आपकी डिस्टर्बेंस। तो आप यहाँ से पता लगा सकते हैं कि इसका जो करेक्ट सिनोनिम है, करेक्ट आंसर है, वो क्या है आपकी डिस्टर्बेंस। और एक बात मैं और कहना चाहता हूँ कि जब भी आपसे कभी भी बैलेंस का, बैलेंस का अगर आपसे कभी भी सॉरी एंटोनियम पूछा जाए तो आप हमेशा इम्बैलेंस करें। अगर आपको वहाँ पर ऑप्शन में अनबैलेंस हो तो आप वो मत करें, आप इम्बैलेंस करें। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आप ज़रूर याद रख सकते हैं। चीयर तो आप चीयरफुल मतलब शांत तरीके से, इस तरीके से आप याद रख सकते हैं, बट जो आंसर था वो आपका है डिस्टर्बेंस। नेक्स्ट है आपका नर्चर। तो नर्चर का आप यहाँ से देख सकते हैं कि ये पौधे जो हैं आपके वो ग्रो कर रहे हैं, ठीक है। तो अब मैंने खुद ही बता दिया, तो नर्चर का जो यहाँ पर मतलब होगा टू ग्रो। नेक्स्ट आपका डिनाई। डिनाई तो आपको पता ही जनरल सेंस में हम यूज़ करते हैं। तो डिनाई का यहाँ पर क्या आंसर होगा, डिनाई का मतलब होगा आपका मना करना, यानी कि रिफ्यूज़ करना। रिड्यूस का तो आपको पता ही है, कम करना। नेक्स्ट है आपका एब्यूज़। तो एब्यूज़ का यहाँ पर आप इजी है, अब इतना टफ नहीं है। एब्यूज़ का होता है आपका, या तो जैसे हम एब्यूज़ भी देखिए काफ़ी सेंस में हम यूज़ कर सकते हैं। एक तो होता है गाली देना, या फिर जिस तरीके से आप किसी के साथ मारपीट करते हैं, डोमेस्टिक एब्यूज़ या डोमेस्टिक वायलेंस, तो इस तरीके से भी आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जिसका राइट आंसर है स्कॉन। स्कॉन ये होता है कि जब आप किसी के प्रति ऐसी फीलिंग रखते हैं हेट्रेड की, मतलब घृणा या जिसे हम तिरस्कार कह सकते हैं, तो ये होता है आपका स्कॉन। प्रेज आपको सभी को ही पता है, ये तो बताने की ज़रूरत ही नहीं है। डोसाइल, देखिए डोसाइल बहुत अच्छा वर्ड है। अब आप देख सकते हैं कि इसका हम कैसे कनेक्ट कर सकते हैं डोसाइल का। देखिए यहाँ पर ये लड़की जो है वो आपका मेडिटेशन कर रही है, तो मेडिटेशन करने से क्या होता है, मेडिटेशन करने से आप शांत होते हैं, आप कूल होते हैं। तो इस तरीके से आपका जो डोसाइल का जो बनेगा आपका राइट आंसर, वो बनेगा आपका सबमिसिव। I hope आप ये समझ रहे होंगे। डोसाइल का बनता है आपका सबमिसिव। स्टबर्न क्या होता है, स्टबर्न होता है जो आपका बहुत ज़िद्दी होता है। डोसाइल होता है आपका विनम्र, आप कह सकते हैं। डोसाइल होता है आपका ज़िद्दी, सॉरी आपका स्टबर्न होता है ज़िद्दी, डोसाइल आपका विनम्र हुआ या सबमिसिव।
नेक्स्ट है आपका कंसीडरेबल। कंसीडरेबल देखिए बहुत ही इजी है, बट अगर यहाँ पर आपसे ऑप्शंस देखे जाएं तो आप क्या कर पाएंगे। देखिए तब जाकर प्रॉब्लम स्टार्ट होती है जब आपके ऐसे ऑप्शंस दे दिए जाते हैं जो बहुत ही नियर होते हैं। तो इसका जो हमारा राइट आंसर होगा वो होगा आपका थॉटफुल। नेक्स्ट है आपका इररेजोल्यूट। इररेजोल्यूट का मतलब यहाँ पे क्या हो सकता है, देखिए यहाँ पर नो, यस, मे बी, मतलब आपके पास चीज़ें फिक्स नहीं है, आप कंफ्यूज हैं, आप डिसीजन ही नहीं ले पा रहे हैं कि हो भी सकता है हाँ ना या मे बी। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा आपका अनडिसाइडेड, इररेजोल्यूट, मतलब आपका कोई फिक्स्ड नहीं है, आपने डिसाइड नहीं किया, आपने डिसीजन नहीं लिया है, तो आपका जो आएगा अनडिसाइडेड। नेक्स्ट है आपके फ्रूगल। तो यहाँ पर क्या हो सकता है, देखिए यहाँ पर आपका एक पिगी बैंक है। पिगी बैंक में आप क्या करते हैं, पिगी बैंक में आप सेविंग करते हैं, थोड़ा-थोड़ा पैसा बचाते हैं, उसमें डालते हैं। तो यहाँ से क्या बन सकता है आपका, यहाँ से बन सकता है आपका ऑप्शन बी मिजरली। तो आप ये फ्रूगल का मतलब जो हुआ मितव्ययी, मतलब जो बहुत कम पैसा खर्च करता हो उसे कहते हैं हम मितव्ययी। नेक्स्ट है आपका मोटिव। तो मोटिव क्या होता है आपको पता ही है, मोटिव होता है आपका एक रीजन, आपकी इंटेंशन। देखिए अब यहाँ पर सबसे जो बड़ी बात है मोटिव की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ऑप्शंस जो दिए गए हैं कुछ इस तरीके से दिए गए हैं कि आप यहाँ पर कंफ्यूज हो सकते हैं कि यहाँ पर इसका क्या आंसर हो सकता है। पर जो इसका आंसर है वो है आपका, देखिए मेरा एक मोटिव है, मतलब एक मेरी इंटेंशन है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो है आपका ऑप्शन सी इंटेंशन। नेक्स्ट नेक्स्ट है आपका पिटी। तो पिटी का अगर आप यहाँ से एक आइडिया लगाएं तो ये बच्चा इसे पैसे दे रहा है दूसरे बच्चे को, मतलब वो उस पर दया भाव दिखा रहा है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी मर्सी। आपको मुझे बताना what is the basic difference between mercy and kindness. देखिए थोड़ा सा ही डिफरेंस है बट गलत हो सकता है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि मर्सी और काइंडनेस में क्या डिफरेंस होता है। नेक्स्ट आपका क्वैश। क्वैश से पहले हम इसके ऑप्शंस यहाँ पर ये दो गलत हैं, यहाँ पर आएगा आपका रिजेक्ट और एक आएगा आपका स्लैश। अब क्वेश्चन बनता है, अब आपको मुझे बताना है कि क्वैश का मतलब क्या होता है। तो देखिए यहाँ पर हमने एक कोर्ट रूम की एक पिक्चर ली है जहाँ पर आपके ये जज साहब बैठे हैं। तो अगर हम बात करें कि सुप्रीम कोर्ट ने अपराधी की जो बेल की याचिका थी या, अ, बेल पर जो सुनवाई थी उसे क्वैश कर दिया। क्वैश का मतलब होता है आपका रिजेक्ट करना। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी रिजेक्ट। ये काइंडनेस जो है पिछले ही गलत टाइप हो गए, तो यहाँ पर आपका option C regret, sorry reject आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है आपका रिस्ट्रिक्ट। रिस्ट्रिक्ट का मतलब होता है पाबंद लगाना या रोकना, तो ये होता है आपका प्रोहिबिट या प्रोहिबिशन। तो ये आपका ऑप्शन भी यहाँ पर राइट आंसर होगा। एंटिसिपेट, एंटिसिपेट का मतलब होता है जब आप पहले पूर्वानुमान लगा लेते हैं, यानी कि आप कुछ चीज़ें एक्सपेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन बी एक्सपेक्ट। और आपका अगर हम एंटागोनाइज की बात करें तो वही आपका घृणा, ईर्ष्या, तो ये आपका एंटागोनाइज होता है। एक्सेप्ट ये तो आपका स्वीकार करना होता है। नेक्स्ट है आपका ट्रीमेंडस। ट्रीमेंडस से अगर आप यहाँ पर देखिए सूर्य है, ठीक है, यहाँ से बहुत ज़्यादा एनर्जी निकलती है आपको और बहुत बड़ा इसका एक तरीके से एनर्जी का स्टोर है। तो ट्रीमेंडस का मतलब होता है आपका एक्सेसिव, मतलब बहुत ज़्यादा, बेहद। तो sun is the tremendous source of energy. तो आप समझ सकते हैं यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका एक्सेसिव। नेक्स्ट है आपका मेटिकुलस। तो देखिए यहाँ पर एक लेंस पकड़ा है और लेंस से आप क्या देखते हैं, आप छोटी चीज़ों को देखने के लिए यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका पेन स्टॉकिंग। पेन स्टॉकिंग का मतलब होता है वेरी केयरफुल, मतलब बहुत ध्यान से आप किसी चीज़ को देख रहे हैं, उसका मतलब होता है मेटिकुलस। नेक्स्ट है आपका एबंडेंट। कई बार ये वर्ड आता है, तो एबंडेंट का मतलब होता है बहुत ज़्यादा, प्रचुर मात्रा में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके बाद बहुत ज़्यादा पैसे, मतलब एबंडेंस सोर्स ऑफ मनी। तो इसका जो मतलब होगा आपका प्लेंटीफुल। प्लेंटीफुल होता है जब बहुत ज़्यादा आपके पास होता है। सफिशिएंट तो सिर्फ काम चलाओ सही होता है। सिग्निफिकेंट होता है आपका इंपॉर्टेंट। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी प्लेंटीफुल। नेक्स्ट है आपका एक्वेंट। तो एक्वेंट का मतलब हम देखते हैं, <coughs> I am sorry, क्या हो सकता है यहाँ पर। जो अगर हम पिक्चर से आप पता लगाएं तो यहाँ पर ये आप आपस में एक आ, मेल मिलाप कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, मतलब आपस में इनकी क्या हो रही है, इंट्रोडक्शन हो रही है, ये एक दूसरे को इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं। तो यहाँ पर जो इनका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी इंट्रोड्यूस, यानी कि इंट्रोडक्शन या मेल जोल। नेक्स्ट है आपका चेंज। तो चेंज का आपको देखना है, चेंज का क्या राइट आंसर हो सकता है यहाँ से। चेंज का जो राइट आंसर है ऑप्शन ए ऑल्टर।
वैसे तो मुझे आपसे पूछना चाहिए था बट मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट वर्ड है आपका सरपिटिशियसली। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो ये कुछ इसके कान में बोला, ये सरप्राइज हो रही है, मतलब आपने कुछ ऐसा सीक्रेट बोल दिया कि इसके भी होश उड़ गए। तो मतलब सरपिटिशियसली का मतलब होता है सीक्रेटली, मतलब जो आपका बहुत ही गुप्त बातें हों उसे कहते हैं आप सरपिटिशियसली। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट आपका फॉरबोर्ड। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक बाबा है जो आपके हाथों को ध्यान से दे देख रहे हैं, यानी कि वो आपका भविष्य बताने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा option B foretell. Next आपका जेन्युइन। जेन्युइन का तो आपको <coughs> सॉरी पता ही है, जेन्युइन का मतलब होता है ऑथेंटिक, रियल, जो वास्तव में सच्चा। तो आप ये ज़रूर याद रखें, option B is your right answer. Next है आपका एडवर्स। देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें एडवर्स इफेक्ट, एडवर्स का मैंने यहाँ पर एक दिया है आई कांट, मतलब आप जब आप ऐसी चीज़ें सोचते हैं आपको कभी भी नेगेटिव नहीं सोचना है। तो अगर आप लिखा तो यहाँ पर I can't है, बट अगर आप यहाँ से काट दे तो यहाँ पर बन जाएगा I can, यानी कि पॉजिटिव। बट ये जो पूरा था ये क्या था, नेगेटिव। तो आपको कभी भी नेगेटिव नहीं सोचना चाहिए। तो आप एडवर्स से मतलब लगा सकते हैं नेगेटिव। जब कहते हैं ना कि इसके आप पर एडवर्स इफेक्ट होंगे, एडवर्स मतलब बुरे इफेक्ट होंगे, नेगेटिव इफेक्ट होंगे, तो आपका option A negative right answer होगा। नेक्स्ट है आपका इलास्टिक। इलास्टिक का मतलब होता है जब आप किसी चीज़ में आपकी फ्लेक्सिबिलिटी होती है, तो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी फ्लेक्सिबल। समटाइम आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनमें से सबसे ज़्यादा इलास्टिक कौन सा है। ऑप्शन दे दिया जाता है आपका रबर, फिर दे दिया जाता है आपका स्टील, फिर दे दिया जाएगा आपके पास प्लास्टिक। तो कभी भी गलती से भी रबर मत करके आइएगा, ना ही प्लास्टिक मत कीजिएगा। जब भी आपसे इलास्टिक या इलास्टिसिटी के बारे में पूछा जाए आपको करना है स्टील। ये हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है, बार बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आप ये ज़रूर याद रखें और आपको पता भी होगा तो आप ये भी याद रखें। साइंस का क्वेश्चन भी साथ साथ करवा दिया मैंने। नेक्स्ट आपका वैसिलेट। वैसिलेट का मतलब क्या हो सकता है? तो वैसिलेट का मतलब होता है आपका, अगर आप इस वीडियो से देखें, एक इस साइड को आपको इशारा कर रहा है, एक इस साइड को, और आप कंफ्यूज हो रहे हैं, मतलब आपको पता ही नहीं चल रहा है, आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं। तो इसका जो यहाँ पर राइट आंसर होगा वो है आपका ऑप्शन ए वेवर, यानी कि आपको क्या है यहाँ पर संदेह है, डाउट है आपको, डाउट भी आप इसका सिनोनिम कर सकते हैं।
नेक्स्ट है आपका इम्पेकेबल। इम्पेकेबल का आपको मुझे बताना है, इम्पेकेबल का क्या हो सकता है। यहाँ पर अगर आप देखें तो एक लड़की है जो खुद को शीशे में निहार रही है, तो वो देख रही है, अपनी स्किन को देख रही है, फील कर रही है। तो यहाँ से हम क्या पता लगा सकते हैं कि वो अपनी फॉल्टलेस स्किन को देख रही है, मतलब जिसकी स्किन बहुत ही स्मूथ हो, इसलिए तो टच कर रही है। तो यहाँ से आपका हो सकता है फॉल्टलेस, जिसमें कुछ भी गलती ना हो, गड़बड़ ना हो। नेक्स्ट आपका इम्पेडिमेंट। इम्पेडिमेंट का मतलब क्या हो सकता है? देखिए यहाँ पर जो आपका रोड है उसे एक बिग रॉक ने ब्लॉक कर दिया है, मतलब ब्लॉक होने से क्या होगा कि एक बाधा आ चुकी है, एक ऑब्स्ट्रक्शन आ चुका है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन डी ऑब्स्ट्रक्शन। इनकैपेबल तो आपको पता है जो जिसमें एक क्षमता ना हो कुछ करने, एलिमेंट होता है आपके बीमारी, तो आप इम्पेडिमेंट याद रख सकते हैं। आपका जो है वो किससे रिलेट करता है, ऑब्स्ट्रक्शन से। नेक्स्ट है आपका एडवांस। तो एडवांस का क्या हो सकता है? एडवांस का हो सकता है आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका प्रोग्रेस। जब आप एडवांसमेंट या प्रोग्रेसिव, तो ये आपके दोनों ही सिनोनिम है। हॉल्ट तो आपका एक, <coughs> एक तरीके से आप जब एक ठहराव या विश्राम इस तरीके से हो सकता है। तो ये थे आपके थर्टी क्वेश्चंस थे। होपफुली आपको वीडियो पसंद आई हो और आपको कैसा लगा मेरा आइडिया कि जो मैंने आपके पिक्चर्स ऐड किए हैं आप उसके बारे में भी बता सकते हैं। देखिए सारी चीज़ें मुझे खुद से सोचनी होती है कि किस तरीके से मैं चीज़ों को इंटर रिलेट कर सकता हूँ। आप एक बार वीडियो देखिए, अगर आपको नहीं लगता है, समझ नहीं आई, तो एक बार दोबारा आप ध्यान से देखिए, आप सारे क्वेश्चंस को इजीली याद कर पाएंगे। बाकी तो आपको खुद मेमोरी में फीड करना होता है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a good time, take care.